हेलो एवरीवन, आज मैं होममेड Aloo Chips की एक बहुत ही इजी रेसिपी, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। आज का जो वीडियो होने जा रहा है, इससे इजी रेसिपी आपको पूरे यूट्यूब में नहीं मिलेगी। तो चलिए, सबसे पहले हमने एक आलू ले लिया है, इसके छिलके को हम उतार लेंगे। वैसे तो आलू के चिप्स जब बनते हैं तो कई सारे स्टेप्स को हमें फॉलो करना पड़ता है, लेकिन ये जो हम आज बनाएंगे इसमें आपको किसी तरह का स्टेप फॉलो नहीं करना है। आप पहला बार भी अगर Aloo Chips बना रहे हैं तो आपका जो Aloo Chips है ये पूरा परफेक्ट बनने वाली है। तो आप देख सकते हैं हमने थोड़ा बड़े जो साइज़ का है वो आलू ले लिया है। इसके छिलके को उतारने के बाद हम इसे अच्छी तरह से धो लेंगे। इस चिप्स को बनाने के लिए हम किसी तरह का स्लाइसर वगैरह का भी यूज़ नहीं करेंगे, जिससे हमने आलू के जो छिलके, जो पीलर है, जो पीलर से हमने छिलके उतारे, इसी से हम जो है चिप्स बनाने वाले हैं। तो चलिए हम इसे अभी अच्छी तरह से पोंछ लेते हैं। तो बस हमारा जो आलू है ये अभी चिप्स बनने के लिए रेडी हो चुका है। तो इसे हम चिप्स का जो शेप है उसे कट करने के लिए ये पीलर का यूज़ करेंगे। हम जो घर में नॉर्मली जो स्लाइसर वगैरह यूज़ करते हैं उसका जो आलू का जो इतना पतला नहीं कट कर सकते हैं, इसीलिए हमारा जो चिप्स है वो अच्छी नहीं बनती है। लेकिन अगर आप इस पीलर से कट करोगे तो आपका जो आलू का चिप्स है वो बहुत ही बेहतरीन बनेगी। तो आप देख सकते हो कितना पतली पतली चिप्स जो है वो निकल के रेडी हो चुके हैं। अगर आप चाहें तो इस तरह से आप पहले इसे कट करके रख सकते हैं, या तो आप डायरेक्ट तेल में भी कट कर सकते हैं। तो चलिए हमने यहाँ पे तेल को गर्म कर लिया है। अभी जो चिप्स है एक एक करके ऐड कर देते हैं। तेल का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखना है, क्योंकि चिप्स बहुत ही पतली है, तो अगर आप बहुत हाई फ्लेम में बनाओगे तो ये जल जाएगी। तो हमें इसे लो टू मीडियम में ही फ्राई करना है। हो सके तो थोड़ा धीमी आंच में ही करें तो बहुत चिप्स बहुत क्रिस्पी बनती है। तो हमारा जो एक चिप्स का जो बैच है वो फ्राई होने में कम से कम दो से तीन मिनट ही लगेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा जो चिप्स है ये लगभग रेडी हो चुका है। तो अभी हम इसे उतार लेते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं हम जो नेक्स्ट आप दिखा रहे हैं ये डायरेक्ट हम तेल में ही इसे कट करके डाल रहे हैं। आप इस तरह भी आप बना सकते हैं। इसमें अगर आपको सुविधा हो, आपको जैसा अच्छा लगे आप ऐसे ही कर सकते हैं। ये रेसिपी इतना ज़्यादा इजी है कि आपको जब भी मतलब चिप्स खाने का मन है, बस आप तेल को थोड़ा गर्म करें और आलू को इस तरह से फ्राई कर ले, बस आपका चिप्स रेडी हो जाएगी। इसके लिए हमें कई बार इसे धोना, दो तीन बार फ्राई करना, फिर भी अच्छा रिजल्ट ना मिले, इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम आपको फेस नहीं करना पड़ेगा। एकदम परफेक्ट चिप्स बनेगी।
तो आप देख सकते हैं हमारी जो चिप्स है वो काफ़ी अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। इसे दो से तीन मिनट के अंदर ही ये अच्छी तरह फ्राई हो जाती है। तो ये देखिए हमारा चिप्स रेडी हो चुका है। ये बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार, आप देख सकते हैं कितना सारा क्वांटिटी में भी बना है। तो देखते हैं ये कितने कुरकुरे बने हैं। तो अभी हम टेस्ट के लिए यहाँ पे थोड़ी सी चाट मसाला ऐड कर देंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल नमक भी ऐड कर सकते हैं। तो आपने देखा ये कितना क्रिस्पी बनी है। तो वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।